एम्स 2019 फिजिक्स की नेक्स प्रोब्लम आए देखते हैं इस प्रोब्लम में इस स्ट्रिंग की एक्वेशन गिवन है यहां पर यह और टैंसन पुछा गया क्या होगा आए देखते हैं इस स्पीड का फॉर्मुला था वी इकल स्ट्टीप और यहां पर टैंसन रो होता है डेंसीटी भी होती है स्पीड हम इसको लिखते हैं डेंसीटी गिवन है जीडो पॉइंट वन किलोगराम पर मीतर लेकिन यहां पर वैलेस्टी गिवन नहीं है यह equation दे गई है, इसकी standard equation में, यहाँ पर होता है A, amplitude, और यहाँ पर होता है omega T, यानि कि angular velocity, और यहाँ पर होता है K, यानि कि I equals to A sine omega T minus Kx, तो यहाँ पर यह omega की value given है, और यहाँ पर की value given है, तो हम जानते हैं, velocity होती है, speed होती है, omega upon K, तो omega की value है 300 यहाँ पर omega होता है standard equation में और यहाँ पर होता है यह k तो यहाँ पर आजाएगा k की value है 15 simplify करने पर आजाएगा यह 20 meter per second अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास में speed भी है और density भी है इस formula में put करने पर density है 0.1 speed है 20 20 का square simplify करने पर आजाएगा 0.1 into 400 multiply करें आजाएगा 40 newton आप यहाँ पर देख से 30 newton 25 48 that means 4 option क्या होगा correct होगा दोस्तों इस तरीके सम्मीट और EMS की सभी problem solve कर रहे हैं अगर आप चाहिए तो इस lecture series से जो आई हो सकते हैं और mostly problem solve करके upload कर दी हैं इसका link में दे तुमा card में भी और description में भी thank you शुक्रिया